बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Online writing job, online typing job, जिसमें आपको एक पेज लिखने का 8.5 डॉलर मिलेगा और आप इसमें जितने चाहे पेजेस लिख सकते हैं। ये कौन सी जॉब्स हैं, आपने किस तरह से अप्लाई करना है और क्या डिटेल्स हैं, चलिए देखते हैं। जी तो दोस्तों, एक्चुअली हमने पिछले दिनों एक पोस्ट की थी mr How पे, जिसमें हमें पता चला था कि हमारे चैनल पे स्टूडेंट्स की तादाद बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए ये जॉब स्पेसिफिकली स्टूडेंट्स के लिए है। पहले बता रहा हूँ, ये दूसरे हजरात के लिए नहीं है, ठीक है। दूसरे हजरात अगर कुछ करना चाहते हैं तो और बहुत सारी जॉब्स हैं, और उसमें साथ में ये बता दूं कि ये जॉब टाइप है, ठीक है, जिसमें online job है, वर्किंग आवर्स आपकी अपनी मर्ज़ी के होंगे, प्रोजेक्ट्स आप अपनी मर्ज़ी के उठा सकते हैं, सबको मिलेंगे। लेकिन इसमें एप्लीकेशन, जिस तरह आप किसी जॉब में इंटरव्यू देते हैं, एप्लीकेशन देते हैं, इसमें एप्लीकेशन देनी पड़ेगी, ठीक है। और उसके बाद किस तरह से एप्लीकेशन, किस तरह से अप्लाई करना है और किस तरह से आपको ये जॉब मिलेगी, कितनी पेमेंट मिलेगी, ये सारी डिटेल्स हम इसी वीडियो में जानने लगे हैं। और उसकी शराइत क्या हैं, मतलब इंस्ट्रक्शंस क्या हैं, वो भी देख लेंगे। तो इसलिए गौर से देखिएगा, अगर आप ये कर सकते हैं तो ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है आपके लिए। चलिए चलते हैं स्क्रीन पर। लेकिन अगर आपने mr How को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, सब्सक्राइब के बटन को दबा दीजिए, बेल आइकन की नोटिफिकेशन को दबा दीजिए, ताकि हम बार बार मिलते रहें और एक दूसरे को ग्रो करने में एक दूसरे का साथ दे सकें।
जी तो दोस्तों, ये हमारे सामने एक प्लेटफॉर्म है जिसका नाम है writerbay. अगर writerbay की सबसे कम पेमेंट की बात की जाए तो सबसे पहले मैं आपको पेमेंट दिखा देता हूँ। यहाँ पर आके आप अगर एडवांस लेवल राइटर हैं, प्रो लाइट हैं, प्रो हैं, तो इन सबको छोड़ते हैं, बल्कि एक रेगुलर और सबसे शुरू वाले लेवल से शुरू करते हैं। और अगर हम सिर्फ एक पेज रखें और एक दिन रखें, तो मतलब एक दिन में अगर आप एक पेज सिर्फ करते हैं तो आपको एक पेज का आठ डॉलर मिलेगा, एट पॉइंट फाइव डॉलर, ठीक हो गया, अगर आप बिल्कुल नए हैं तो। दोस्तों ये हमारे सामने वेबसाइट है। अब इस वेबसाइट पे अगर आप राइटर्स को देखें तो कोई छः हज़ार डॉलर कमा रहा है, कोई पाँच हज़ार, कोई तीन हज़ार, कोई पैंतीस सौ, कोई कितने डॉलर कमा रहा है। अब इसके बेनिफिट्स क्या हैं, यहाँ पर इन्होंने लिखे हुए हैं, यानी कि आपको कोई रजिस्ट्रेशन फ़ीस नहीं देनी, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करनी। उसके बाद आपके पास बहुत सारे प्रोजेक्ट्स आते हैं, असाइनमेंट्स आती हैं बनाने के लिए। उसके अलावा आपको टाइम मैनेज बहुत अच्छे तरीके से आप यहाँ पर कर सकते हैं। आपको कोई ओवरलोड या कुछ भी नहीं कहा जाएगा कि आप इतने घंटे काम करें, उतने घंटे काम करें, आप अपनी मर्ज़ी से काम कर सकते हैं। कंपेटिटिव सैलरी, बहुत अच्छी सैलरीज़ हैं। ये आपको मैंने पहले ही दिखा दिया कि एक पेज का एट पॉइंट फाइव डॉलर आपको मिलता है नए से नए बंदे को। उसके बाद enough room for personal growth और राइटर सपोर्ट जो है, यानी कि आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो ट्वेंटी फोर बाई सेवन आपको सपोर्ट हेल्प मिलेगी। उसके बाद अगर बात की जाए ये ऑफ़र क्या कर रहे हैं, तो part time jobs भी है, फुल टाइम भी है, फ्लेक्सिबल वर्क स्केड्यूल आप अपनी मर्ज़ी से रख सकते हैं, और उसके बाद यूज़र फ्रेंडली इंटरफेस है, कॉन्फिडेंशियली गारंटी है, आपको कोई टेंशन की बात नहीं है। अब रिक्वायरमेंट्स क्या हैं ये गौर से सुन लीजिए जनाब, यहाँ पे आके बहुत सारे लोग फिसल जाते हैं। रिक्वायरमेंट्स जो हैं ये इनकी हैं। सबसे पहले ये आप देख लें कि a minimum of bachelor degree, यानी कि बैचलर डिग्री अगर आप चौदह साल पढ़े हुए हैं तो ये मिनिमम इनकी रिक्वायरमेंट है, यानी कि आपके पास कम अज़ कम बैचलर की डिग्री होनी चाहिए। अगर आपके पास नहीं है तो I am so sorry, आप ये नहीं कर सकते। बाकी एंड में वीडियो में बता दूंगा, बाकी काम कर लें, ठीक है। उसके अलावा अगर इससे ज़्यादा है तो और ज़्यादा मज़े की बात है, ये आपको और ज़्यादा पे करेंगे। उसके बाद आपकी इंग्लिश लैंग्वेज अच्छी होनी चाहिए, अगर नहीं अच्छी तो मैंने कई वीडियोज़ में अच्छी करने का तरीका बताया। उसके बाद इंटरनेट एक्सेस होनी चाहिए, ठीक है। ये तीन बेसिक इनकी शराइत हैं। उसके बाद अकाउंटिंग, इकोनॉमिक्स, ये सारे सब्जेक्ट्स हैं यहाँ पर, ये देख लें, ये बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं, पचास साठ से ऊपर हैं जिनमें आप ये काम कर सकते हैं। अगर आप ये देखें कि top ten jobs available within twenty four hours, यानी कि पिछले चौबीस घंटों में कितनी जॉब्स आई हैं और कितने लोगों ने काम किया है, तो एस्ट्रोनॉमी के पचहत्तर पेजेस हैं जो छः सौ डॉलर के, बिजनेस के एक सौ चौंतालीस डॉलर का काम आया, इकॉनमी के तीन सौ बीस डॉलर का, इसी तरह फिजिक्स का एक सौ साठ डॉलर का, लिटरेचर जो है वो चार सौ चालीस डॉलर जिसमें पोइट्री भी होती है और बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब काम इस पर क्या है, काम भी थोड़ा सा कान खोल के सुन ले। काम भाई यही होता है कि फॉर एग्जांपल आपने कोई भी ऐसे लिख दे देना है, कोई भी फॉर एग्जांपल केमिस्ट्री के बारे में या कुछ भी uh, जिस तरह के यहाँ पे सब्जेक्ट्स बताए गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं, इन्वेस्टमेंट के बारे में, जर्नलिज्म के बारे में, लॉ के बारे में, लीडरशिप के बारे में, लिटरेचर के बारे में, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स आते हैं। उनको सिर्फ ऐसे चाहिए होते हैं या उनको सिर्फ फॉर एग्जांपल कि यार ये ब्लॉग लिख दो, इस पर ऐसे लिख दो, जिस तरह मैंने ब्लॉगिंग सिखाई हुई है उस तरह के आपको प्रोजेक्ट्स आते हैं, आप लिख के देते हो और आपको मिल जाता है। और एक ऐसी वेबसाइट बनाई बताई हुई है, वो जो वीडियो होगी जहाँ पे चार लाख माहाना ब्लॉगिंग जिस पे थंबनेल पे लिखा हुआ है, उसमें मैंने ऐसी वेबसाइट बताई हुई है जो आपको ऑटोमेटिकली लिख के दे देगी, इससे बेहतर और कुछ भी नहीं है। तो वहाँ से आप लिखा लिखाया भी उठा सकते हो और यहाँ पे इजीली काम कर सकते हो। तो भाईजान सबसे पहले आपको ये रजिस्टर का एक बटन नज़र आ रहा है, रजिस्टर पे क्लिक कर देना है आपने, ठीक है। रजिस्टर पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपने सबसे पहले पर्सनल डिटेल्स डालनी है, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, उसके बाद यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है, यहाँ जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, मेल है या फीमेल है, उसके बाद कंट्री सेलेक्ट करनी है, सिटी डालना है, ईमेल डालना है, मोबाइल फ़ोन नंबर डालना है, अल्टरनेटिव ईमेल डालना है, फ़ोन नंबर दूसरा डालना है अगर है तो, नहीं तो इन दोनों को खाली भी छोड़ दें तो कोई मसला नहीं है। पासवर्ड डालना है, उस पासवर्ड को रिपीट करना है और ये चीज़ें डाल के नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करना। दोस्तों हम आ चुके हैं नेक्स्ट स्टेप पे जिसमें क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस ये हमसे मांग रहा है। तो योर नेटिव लैंग्वेज, सबसे पहले हम अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेंगे जिसमें आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो नेटिव में आप इंग्लिश सेलेक्ट कर लें तो वो भी ज़्यादा बेटर है अगर आप इंग्लिश लिख सकते हैं, ठीक है। तो इंग्लिश, उर्दू ये हमने सेलेक्ट कर ली, ठीक है। अदर लैंग्वेजेस हम यहाँ पर उर्दू लिख देते हैं, ठीक है, उर्दू में हम लिख सकते हैं, और अगर आप किसी लैंग्वेज में लिख सकते हैं तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद your highest variable academic degree, आपके पास डिग्री कौन सी है, बैचलर है, एसोसिएट है, अंडर ग्रेजुएट है, मास्टर है, पीएचडी है। तो मेरे पास मास्टर्स है तो मैं वो लिख देता हूँ। योर डिग्री मेजर, आपने किस चीज़ में डिग्री की हुई है जनाब, तो मैंने मैथ्स कॉम में की हुई है, मैथ्स कम्युनिकेशन में, तो मैं वो डाल देता हूँ। अब यहाँ पर नीचे कह रहा है please select seven discipline at your proficient in. आप किस सेवन डिसिप्लिन में प्रोफिशिएंट है, astronomy, chemistry, geology, geography, environmental studies. For example मैं कहता हूँ जी जियोग्राफी, क्योंकि हमने लिखना ही है जनाब, इधर से देख के लिखना है, उधर से देख के लिखना है। वो मैंने आपको तरीके बताए हुए हैं, अगर आपको तरीके नहीं पता तो वीडियो के एंड में बता दूंगा, दिखा दूंगा, उन वीडियोज़ पे क्लिक करके देख सकते हैं कि आप किस तरह से आसानी से लिख सकते हैं। अब ये सिलेक्ट कर लिए, please indicate software you have access और प्रोग्राम लैंग्वेज, ठीक है, आपको कौन सी सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम लैंग्वेज, फॉर एग्जांपल मैं अडोब फोटोशॉप पे काम कर लेता हूँ, अगर आपको कोई नहीं आता तो नन पे सिलेक्ट कर दें, कोई मसले की बात नहीं है, ठीक है। तो ये मैंने लिख दिया, ठीक है। उसके बाद आप और भी ऐड कर सकते हैं, फॉर एग्जांपल यहाँ पे और भी बहुत सारे आपको मिल जाएंगे, सी एस एस या ये वो फलां फलां, ठीक है। अगर आपको कोई नहीं है तो नन कर दें। नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करते हैं जनाब। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पे थर्ड पे एडिशनल इन्फॉर्मेशन मांगता है। एडिशनल इन्फॉर्मेशन में ये कह रहा है अबाउट मी, आप अपने बारे में कुछ बताएं। अपने बारे में आप लिख सकते हैं जनाब मेरा ये नाम है, या फॉर एग्जांपल मैं ये करता हूँ, इस तरह का हूँ, ये मैं काम बहुत अच्छे तरीके से कर सकता हूँ, मैं राइटिंग का काम इतना अरसे करता रहा हूँ, या मैंने राइटिंग में फॉर एग्जांपल मैं एसेज बहुत अच्छे लिख सकता हूँ, मैं ये कर सकता हूँ, जिस तरह इंटरव्यूज़ में होता है यार। उसके बाद motivation letter, please type here, यहाँ पे आपको मोटिवेशन लेटर लिख सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप इसके लिए क्या कर सकते हैं, कंपनी के लिए क्या कर सकते हैं। You have learned about our website from, आपने कहाँ से फॉर एग्जांपल इस वेबसाइट का सुना, तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं सर्च इंजन या कुछ भी। फॉर एग्जांपल रिकमेंडेशन, मैंने आपको रिकमेंड किया तो आप वो लिख सकते हैं। Share with us your social media account, आप यहाँ पे अपना Facebook का, Instagram का, यूट्यूब का, कोई भी सोशल मीडिया का अकाउंट का लिंक यहाँ पेस्ट कर देंगे। रिकमेंडेशन आप यहाँ पे आई एग्री, ठीक है, ये इसको पे क्लिक कर देंगे, इस पे I agree पे क्लिक कर देंगे और उसके बाद सबमिट पे क्लिक कर देंगे। तो ये आपकी हो जाती है एप्लीकेशन, यानी कि आप किसी भी जॉब में अप्लाई करते हैं तो ये आपकी एप्लीकेशन हो जाती है जिसको आप लिख के, मैं अभी आपके सामने ये चीज़ें फिल इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि जो मैं फिल करता हूँ फिर सारे वही कर देते हैं, फिर उनको लगता है कि भाई ये कोई बल्क में कोई फेक चीज़ आ गई है, तो इस तरह फिर कई लोगों का नुकसान हो जाता है, ठीक है। तो ये हम सबमिट कर देंगे ये चीज़ें लिख के, उसके बाद हमारी एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगी। अब इसके बाद क्या होगा, how it works पे आ जाते हैं, देख लेते हैं जनाब। इसके बाद क्या होगा, सबसे पहले रजिस्ट्रेशन आपने करनी है जो कि हमने कर ली है, ठीक है। उसके बाद आपको लॉगिन हो जाएगा ऑब्वियसली। उसके बाद पास द ग्रामर टेस्ट, आपको एक टेस्ट दिया जाएगा ग्रामर का जो कि आपने पास करना होगा, और पंद्रह मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, यानी कि आपने ऑप्शन सेलेक्ट करने होंगे, मल्टीपल चॉइस के एमसीक्यूज़ हैं, ठीक है, वो आपने ये एक टेस्ट लाजमी होता है, तो ये आपने पास करना होगा। अगर आप कोई जुगाड़ चाहते हैं तो वो आप ये है कि साइड पे गूगल खोल के आप उसमें सर्च भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये पंद्रह, ये आपने ग्रामर टेस्ट पास करना होगा। उसके बाद upload your essay, diploma and CV. आपने अपना ऐसे कोई भी लिख के जो आपको ये टॉपिक देंगे उस पर आपने कुछ भी लिख देना है। लिखना कैसे है, वीडियो के आखिर में वीडियो देख लेना है, भाई मैंने ब्लॉगिंग पे लिखना बहुत सिखाया हुआ है, ठीक है। तो वो आप अपलोड कर सकते हैं लिख के। उसके बाद डिप्लोमा या सीवी जो भी आपकी है, फॉर एग्जांपल आपने सीवी आपकी पड़ी है तो वो आप अपलोड करेंगे। उसके बाद सेलेक्ट द writing प्रोजेक्ट, आप जो प्रोजेक्ट करना चाहते हैं उसको सिलेक्ट करें, अपलोड करें और पैसे आपको मिल जाएंगे। Get paid for your work, आपने जो काम किया होगा उसके आपको पैसे मिलेंगे। अब पैसे कहाँ पे मिलेंगे ये भी आपको मैं दिखा देता हूँ, आपको मैंने बता तो दिया। फॉर एग्जांपल अगर एक महीने में मैक्सिमम आप 25 दिन काम करते हैं तो 212 आपके डॉलर बनते हैं पर डे के हिसाब से, अगर एक सिर्फ रोज़ करते हैं, ठीक है। अगर आप डेली के चार करते हैं तो 850 डॉलर डेली के, फॉर एग्जांपल तेरह प्रोजेक्ट्स करते हैं या डेली के पंद्रह प्रोजेक्ट्स करते हैं तो इतना कमा सकते हैं। लोग तीस तीस भी करते हैं। पेमेंट तीन है, वेब मनी है, ठीक है, हाइपर वॉलेट है, ठीक है, उसके बाद पायोनीर है। अब पायोनीर सबसे बेस्ट है मेरे ख्याल में। अगर आपका पायोनीर पे अकाउंट नहीं बना हुआ तो आप यूट्यूब पे की भी यार वीडियो सर्च कर लेना पायोनीर का अकाउंट कैसे बनाना है। सिंपल सी सिर्फ रजिस्ट्रेशन करनी है, जिस तरह आपके सामने मैंने रजिस्ट्रेशन किया है इस तरह की रजिस्ट्रेशन करके आप पायोनीर का अकाउंट बना सकते हो। और इसमें कोई कमीशन भी यानी कि एक्स्ट्रा कटौती नहीं है। अगर वेब मनी करते हो तो ये पाँच परसेंट आपकी कटौती होगी। हाइपर वॉलेट जो है इसमें ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव कमीशन है और पायोनीर पे कोई कमीशन नहीं है। तो ये आपकी मर्जी है, आप इन तीनों में से जो सिलेक्ट कर लो, ठीक है, तो वो आपका अकाउंट जब बन जाएगा तो आप इसमें कर सकते हो।
उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो जिनकी ग्रेजुएशन नहीं है या जो ग्रेजुएशन पास नहीं है, ग्रेजुएट नहीं है, वो दिल बर्दाश्ता ना हो। वीडियो के आखिर में आपको दो वीडियोस दे रहा हूँ और ब्लॉगिंग की अगर मेरी उसमें जाएँ तो राइटिंग की और बहुत सारी चीज़ें हैं। ऑनलाइन अर्निंग वेबसाइट्स में जाएँ प्लेलिस्ट में तो उसमें भी बहुत सारी राइटिंग की और भी बहुत सारी जॉब्स हैं, फ्रीलांसिंग में हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। जिनकी ज़ीरो क्वालिफिकेशन है वो लोग भी कर सकते हैं। तो ये जॉब स्पेसिफिकली बैचलर डिग्रीज वालों की थी जो कर रहे हैं या जिन्होंने कंप्लीट कर ली है या जो उससे आगे हैं। तो बाकी जो नहीं है टेंशन नहीं लेनी, mr How भरा पड़ा है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर दीजिए, शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जिनको इस चीज़ की ज़रूरत है। तब तक के लिए मिलते हैं इंशाअल्लाह ताला अगली एक और अमेजिंग वीडियो में। तब तक अपना और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। टिल नेक्स्ट वीडियो, अल्लाह हाफिज़।